नमस्कार, हिंदुस्तान की चुनावी यात्रा के दौरान हमने आपको कई नेताओं से मिलवाया, जनता के जमीनी मुद्दे बताए, इसके साथ ही सवाल भी पूछे कि आखिर ये समस्याएं क्यों हैं और इनका निदान कैसे होगा। चुनावी यात्रा की अगली कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉ.विवेक सिंह मोनू, जो भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के क्षेत्रीय उपाध्यक्ष हैं और इसके साथ ही अयोध्या जिले की बीकापुर विधानसभा के प्रभारी भी हैं। तो आज हम उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी के मन में, उनके नेताओं के मन में युवाओं को लेकर क्या मुद्दे हैं, क्या आगे की प्लानिंग है, अगर सरकार बनती है तो क्या बेहतर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा एक मुद्दा जो लगातार हमारी चुनावी यात्रा के दौरान युवाओं ने उठाया वो था बेरोजगारी का, हम उस पर भी उनसे जवाब लेंगे। तो विवेक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदुस्तान पर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
विवेक जी, मेरा पहला सवाल तो यही है कि जब हम ग्राउंड जीरो पर लोगों से बात कर रहे थे तो फिर युवाओं ने साफ तौर पे कहा कि भाई बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी के मुद्दे पर सरकार फेल हुई है, क्या कहेंगे?
मुझे लगता है कि फेल नहीं हुई सरकार, लगातार कुछ न कुछ उसमें काम कर रही है। पिछली सरकारों की तुलना में ये सरकार ज़्यादा रोजगार दिया और रोजगार देने के साथ साथ स्वरोजगार, क्योंकि रोजगार तो चूँकि सरकारी नौकरियां तो एक सीमित है, लेकिन स्वरोजगार के माध्यम से हम और भी रोजगार लोगों को पहुंचा सकते हैं। और पिछली की सरकार, पिछली जो सरकारें थी उसमें शायद प्रतियोगी छात्र जो थे हमेशा परेशान रहते थे, लगातार आंदोलन होते थे, चाहे वो यूपीपीएससी के चेयरमैन रहे हों अनिल यादव जी, जिनको लगातार कोर्ट ने भी कहा हटाने के लिए, जिनके ऊपर आपराधिक मुकदमे दर्ज थे, लेकिन चाहे विद्यार्थी उस समय विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता रहा, लगातार आंदोलन किया, मुकदमे हुए, Akhilesh Yadav ने हम लोग के ऊपर मुकदमे भी लगवाए, लेकिन अनिल यादव जैसे भ्रष्टाचारी लोक सेवा आयोग का चेयरमैन बना रहा, अंत में कोर्ट ने ही उसको हटाया। तो ऐसी भी सरकार थी एक समय था, और एक आज ऐसी सरकार है जो लगातार पारदर्शिता के साथ प्रतियोगी छात्रों के हक के लिए लड़ाई, हक के लिए काम कर रही है। चाहे कोई भी नौकरी आए, कोई ये नहीं कह सकता कि मैं 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख, 100 लाख दे के रोजगार ला रहा हूँ, मैं नौकरी पा रहा हूँ। इस सरकार में जो जो रियलिटी में तैयारी कर रहे हैं, पढ़ने वाले छात्र, उनको ये सरकार नौकरी देने का काम कर रही है।
लेकिन विवेक, आपने बात की कि आपके ऊपर मुकदमे लगे थे जब आप विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता थे। आज लोग नौकरी मांगते हैं तो फिर उनके ऊपर लाठीचार्ज करवा देती है सरकार, वो भी एक मुद्दा है कि भाई अगर युवा बात कर रहा है, छात्र बात कर रहा है, अपनी मांगे रख रहा है सरकार के सामने, तो आप लाठीचार्ज करवा देंगे।
अब लाठीचार्ज मुझे नहीं लगता कि कुछ कुछ परिस्थितियां हो सकता रही हो, लेकिन हम लोग तो हमेशा शांतिपूर्वक धरना मतलब करते थे। विद्यार्थी परिषद हमेशा शांतिपूर्वक धरने के लिए माना जाता है, अपने हक के लिए लड़ाई लड़ता है। कभी-कभी क्या है कि हम भीड़ के भीड़ जब होती है तो कुछ लोग अराजकता हो जाते हैं, तो उसमें हो सकता है उनको कुछ कार्रवाई, पुलिसिया कार्रवाई करनी पड़ती है, लेकिन हम लोग उसके पक्ष में भी नहीं है कि आंदोलन अगर सही ढंग से चल रहा है तो उनकी बातों को सुनना चाहिए और उनकी बातों को सुन के उचित माध्यम पे पहुंचाना चाहिए।
अच्छा विवेक, इसके अलावा आपने बात की कि भाई सरकार काम कर रही है, नौकरियां दे रही है, नौकरियां निकाल रही है, लेकिन जब नौकरियां निकाली जाती हैं फिर कहीं पेपर लीक हो जाता है, तो ये भी तो एक बड़ी कमी है सरकार की, यहाँ पर फेल हुई है सरकार की, भाई पेपर कैसे लीक हो जाता है।
देखिए, जो प्रशासनिक लोग कुछ लोग बैठे हुए होते हैं, कभी कभी होता है दूसरे विचार के भी लोग बैठे होते हैं, लेकिन सरकार का काम अगर कोई गलत करेगा तो उनको तुरंत पकड़ के तुरंत कार्रवाई करके उनके घर पे बुलडोजर हो चाहे जो चलाने का काम ये सरकार करेगी। जब अभी बीच बीच में भी आपको कुछ महीनों पहले ही एक पेपर लीक का मामला आया होगा, सरकार ने, हमारे मुख्यमंत्री जी ने शाम को ही कहा कि जो भी दोषी होगा बख्शा नहीं जाएगा। पूर्व की सरकार जांच के नाम पे, कमेटी नाम, कमेटी के नाम पे, अनिल यादव जैसा एक उदाहरण आप लोगों के बीच में है। तो ये सरकार किसी के साथ भेदभाव नहीं करती। अगर आप अपराधी हैं, अगर आप किसी दोष में सिद्ध हैं, आपकी संलिप्तता पाई जाती है तो छोड़ती नहीं है सरकार।
चलिए मैं बात कर लेता हूँ कि अगर अब आगे आपकी सरकार बनती है, आप वापसी करते हैं सरकार में, तो क्या तैयारी है, युवाओं को किस तरीके से जोड़ने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हर राजनीतिक दल जो है युवाओं की बात कर रहा है, आपकी क्या तैयारी है?
हम लोग तो लगातार, हम लोग तैयारी, हम लोग युवाओं के लिए काम ही कर रहे हैं, तैयारी करने की जरूरत नहीं। हम लोग लगातार, हम लोग के प्रोजेक्ट्स बने हैं, काम चल रहे हैं। दो करोड़ चाहे टैबलेट देने का विषय हो, चाहे मुफ्त मेधावी छात्राओं को स्कूटी देने का विषय हो, चाहे छात्राओं को फ्री शिक्षा देने का विषय हो, लगातार तमाम ऐसे काम इस सरकार के हैं जो लगातार हम लोग काम कर रहे हैं। उस और अभ्युदय योजना, चाहे बच्चों को फ्री कोचिंग, जो गरीब बच्चे हैं जो कोचिंग नहीं कर सकते उनको मुफ्त में कोचिंग देने का काम ये सरकार कर रही है। तो ऐसे तमाम मुद्दों के साथ ये सरकार लगातार काम कर रही है।
अच्छा विवेक, एक नया खिलाड़ी इस बार मैदान में आया, वो है Priyanka Gandhi. हालांकि नेता तो पुरानी है, लेकिन इतना एक्टिव पहली बार दिखी हैं। आपको लग रहा है कि उत्तर प्रदेश में कोई असर पड़ेगा उनका?
मुझे लगता है कि जब चुनाव आते हैं तो ये लोग छुट्टी मना के आ जाते हैं कि चलो अब पिकनिक करना है, यूपी में कुछ चुनावी माहौल, चलो चलो घूमते हैं, लोगों से मिलते हैं। बाकी ऐसा कोई माहौल नहीं, कुछ नहीं है। चारों तरफ Yogi और मोदी की सरकार की चर्चा है। लोग, जनता कह रही जो राम को लाए हैं उन्हीं को लाना है और दूसरे लोगों को बाहर भगाना है।
अच्छा, आपने राम मंदिर की बात की, राम का नाम ले आए आप बीच में, तो अब मैं थोड़ा उस पर बात कर लेता हूँ। आप अयोध्या की विधानसभा एक है बीकापुर, उसके प्रभारी भी है। अयोध्या का क्या माहौल है अभी?
अयोध्या नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश का माहौल राम राज्य वाला है सब तरफ। चूँकि मैं अयोध्या जी का निवासी हूँ, वहीं का रहने वाला हूँ। पूर्व में दंगे होते थे उसी मंदिर के नाम पे, दूसरे दलों के लोग दंगे कराते थे और हिंदुओं को फंसाते थे। 2012 का दंगा अयोध्या में लोग जानते हैं कि इनको कराया गया और 120 लोगों के ऊपर फर्जी मुकदमे दर्ज हुए, प्रताड़ित हुए। सपा की सरकार थी, उसी सपा सरकार में 2017 से पहले ही जो हिंदुओं को फंसाया गया था बाइज्जत कोर्ट ने बरी किया। आज उसी अयोध्या में रामायण विश्वविद्यालय सरकार ने घोषणा की खुलने जा रहा है। दीपोत्सव जैसा कार्यक्रम जो पहले सैफई में एक महोत्सव तक सीमित रह जाता था, आज पूरे अयोध्या का गौरव दीपोत्सव जैसे कार्यक्रम हो रहा है। तो अयोध्या में फैजाबाद जिले का नाम अयोध्या किया हमारे महाराज जी ने।
अभी Akhilesh Yadav जी रुदौली आए, उन्होंने एक बार भी अयोध्या का नाम नहीं लिया। वो फैज़ाबाद फैज़ाबाद फैज़ाबाद। अरे अयोध्या से इतना क्या चिढ़ है कि आप फैज़ाबाद को अयोध्या नहीं बोल पा रहे हो।
नाम वाम जो आप लोग बदलो उससे भी नाराजगी है क्या Akhilesh Yadav में?
हाँ बिल्कुल है, क्योंकि वो तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, वो किसी एक धर्म के लिए राजनीति करते हैं, तो इसलिए उनको नाराज़गी है। वो
कौन से धर्म की राजनीति करते हैं, खुल के कहिए।
किसी से छुपा नहीं है, उनके पिताजी मुल्ला
मंदिर मंदिर तो वो भी जा रहे हैं।
आज जा रहे हैं, उनके सपने में आज आ रहे हैं। वही लोग कहते थे जो राम को लाए हैं, कब ले आएंगे ये लोग मंदिर, कब बनाएंगे। कहते थे रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन लोग कभी तारीख नहीं बताने बताएंगे। सरकार ने तारीख भी बनाई, मंदिर का निर्माण भी हो रहा है, 2024 में हम लोग उद्घाटन भी उसका करेंगे, सब लोग दर्शन भी कर रहे हैं। तो इन लोगों को लगता था कि कभी ये लोग जनता को गुमराह करके मैनिफेस्टो में लाते हैं, राम का मंदिर निर्माण कराएंगे, लेकिन कभी कराएंगे नहीं। लेकिन Yogi और मोदी की सरकार ने राम मंदिर निर्माण जैसे करान जो 500 सालों से बहुप्रतीक्षित हिंदुओं का विषय था, उसको पूरा करने का काम किया।
विवेक, राम मंदिर हो गया, युवाओं की बात हो गई, थोड़ा खेलों की बात कर लेते हैं, क्योंकि लगातार जो केंद्र सरकार है वो खेलों की बात कर रही है, लेकिन खिलाड़ियों की हालत क्या है वो किसी से छिपी नहीं है। क्या लगता है कि इस पर भी थोड़ा सा बेहतर काम करने की ज़रूरत नहीं है सरकार को?
बिल्कुल काम करने की ज़रूरत है। मैं चूँकि यूथ हूँ, मैं भी लखनऊ विश्वविद्यालय से पढ़ा, अयोध्या में अवध विश्वविद्यालय है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय, वहाँ पे कुलपति रहे मनोज दीक्षित जी ने। मुझे लगता है कि जितना उन्होंने विश्वविद्यालयों में अपने लोगों ने प्रोत्साहन किया खिलाड़ियों के लिए, उतना मुझे नहीं लगता कि पूर्व की सरकारों में किया होगा। इस सरकार में चाहे हमारे मोदी जी हों, चाहे Yogi जी हों, लगातार खेलों को बढ़ावा देने के लिए अभी खेल प्रतियोगिताएँ हुई पूरे उत्तर प्रदेश में, उसमें हर सांसदों को लगाया गया था कि सांसद खेल की प्रतिभा कार्यक्रम होगा। सभी सांसदों को माननीय मोदी जी और माननीय Yogi जी की तरफ से था कि उनको प्रोत्साहन भी दिया जाए और जो गांव में किसी तरीके से खेल के माध्यम से नहीं निकल पाते हैं, कुछ तैयारियां नहीं कर पाते हैं, उस खेल के माध्यम से निकलें और सांसद उनको आगे के क्षेत्र में भेजें।
लेकिन विवेक, लगातार ऐसी खबरें भी सामने आती हैं कि भाई जो स्थानीय लेवल के खिलाड़ी हैं अलग-अलग समस्याओं से जूझते रहते हैं, लेकिन सरकारी मदद प्रशासन की ओर से कोई ऐसी खास मदद उनको नहीं मिल पाती है। आपको नहीं लगता कि थोड़ा सा प्रशासन को भी व्यवस्था करनी चाहिए कि वो लोग भी थोड़ा आगे बढ़ें ताकि जो उनके अंदर की प्रतिभा है वो बाहर आए?
बिल्कुल करना चाहिए, चूँकि हम लोग युवा हैं और वो भी एक रोज़गार का ही है भाई। वो एक पहले होता था किसी पढ़ लिख के ही आईएएस बनना है, आज तो देखिए कि हर फील्ड में लोग जा रहे हैं, चाहे क्रिकेट हो चाहे बैडमिंटन हो, देश का नाम बढ़ाने के काम लोग कर रहे हैं। तो जब नीचे से लोग निकलेंगे थोड़ा सा कुछ हो सकता है कमियां हो, उसको भी सरकार दूर करेगी। सब बाईस के बाद
सरकार दूर करेगी, बाईस के बाद पूरा तय करके बैठे हैं आपकी सरकार आ रही है।
पूरा रोड मैप हम लोग का बना हुआ है। सरकार साढ़े तीन सौ सीट्स के साथ फिर से आ रही है।
राम राज्य की परिकल्पना पूरे उत्तर प्रदेश और पूरे भारत में मोदी और योगी जी के नाम पे होने जा रही है।
मोदी और योगी जी का नाम आप बार बार ले रहे हैं, असल मुद्दा क्या है उस पर बात नहीं कर रहे हैं।
असल मुद्दा असल मुद्दा यही है, जो जो राशन दे रहा है, जो गरीबों को राशन दे रहा है।
नहीं, लेकिन विका विका
आप नहीं नहीं, अभी अगर जरूरत होगी तो उसको बढ़ाया भी जाएगा।
मार्च तक ही है ना,
आप अगर फील्ड में रहे होंगे तो राशन का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा था। पहले जब महामारी क्या महामारियाँ आती थी तो लोग भूखमरी से मरते थे।
इतनी बड़ी महामारी तो कभी नहीं आई।
आज जो थोड़ी भी अगर आई होगी तो आप इतिहास उठाएंगे तो महामारियों में लोग भूखमरी से मरते थे, लेकिन इस सरकार ने सबको फ्री में मुफ्त राशन देने का काम किया। जो लोग जो लोग जो लोग जो Akhilesh Yadav जो हमारे साइंटिस्ट पे सवाल उठाते थे, ये भाजपा की वैक्सीन है, उन्हीं के पार्टी के कुछ लोगों ने कहा, एमएलसी थे, कि नपुंसक बनाने वाली वैक्सीन है।
महंगाई,
अब अब तय करें, जनता वो तय कर रही है कि ऐसे लोगों को नहीं लाना है। जो।
चलिए जनता तय करेगी, जनता बताएगी कि भैया 10 मार्च को हमने किसका चुनाव किया है, कौन कितना बेहतर है, कौन कितना बेहतर काम कर सकता है। अब ये फैसला तो खैर लगातार कई चरणों के चुनाव हो गए, एक दो चरण के बचे हैं तो वो भी फाइनल हो जाएंगे और 10 मार्च को नतीजे आपके सामने होंगे। फिलहाल आप जुड़े रहिए हिन्दुस्तान के साथ। बहुत शुक्रिया विवेक हमसे बातचीत करने के लिए। हम आपको देते रहेंगे उत्तर प्रदेश चुनाव का हर एक अपडेट।